वाल में सभी पक्षी अपने अपने परिवार के साथ बहुत खुशी का जीवन बिता रहे थे उसी जंगल में एक कबूतर और कबूतरी भी रहते थे जो अपनी बेके किकी की वज़ा से बहुत परेशान थे क्योंकि अपनका बेका कोई भी चीज शोक से फुश होकर ना खाता वो हर खाने वाली चीज को जाया कर देता आधी खाकर आधी फैक देता आज तो वो सुभा से रोई जा रहा था और एक नहीं और अनोखी जिब कर रहा था मुझे नहीं बता ममा पापा मैं खाऊंगा तो सिर्फ मैंगो खाऊंगा मुझे कहीं से भी मैंगो ला कर दे तो कि बेटा जंगल में ठड़ का मोसम चाल रहा है और इस मोसम में मैंगो नहीं होते बेटा हम आपको कहां से मैंगो ला कर दे तो फिर मैं भूंका ही रहूंगा मुझे मैंगो चाहिए, मैं मैंगो ही खाऊंगा बेटा, समझ जाओ, हर फल का कोई मौसम होता है और मैंगो तो गर्मियों का फल है, सट्लियों में मैंगो नहीं होते नगर वो छोटा बचा कोई बात मानने को त्यार नहीं था चिलिया जो कभूतर के पास में ही रहती थी, वो कभूतर के बेटे की रोने की आवाज सुनकर बहां आ आ जाती है मैं कथ्य सो रही हूं कीकी बेटा, आप क्यों रोय जा रही है चुलिया बहन, क्या बताऊं, घर में इतना भोजन है, मीठे फल भी है मगर कीकी मैंगो खाने की जिद कर रहा है, अब आप ही इसे समझाएं के इस मोसम में हम इसे मैंगो कहां से ला कर दे चिलिया बहुत स्यानी थी, वो कीकी को सबत देना जाती थी, इसलिए वो कीकी से कहती है कीकी बेटा चलो आँ मेरे साँ चलें मैं आपको कहीं से मैंगो ढूट कर देती हूँ बगर चिडिया बहें इस मोसम में कभुते बेया आप कीकी को मेरे साथ आने दें मुझे पूरा विश्वास है कीकी सब समझ जाएगा पिर चिडिया कीकी को अपने साथ लेकर जंगल में चली जाती है बहन आप अपने बचों के लिए क्या बना रही है बहन चिडिया क्या बताओं ऐसे ढड़के मोसम में कुछ भी खाने को नहीं मिल रहा है मुझे एक बेरी का फल मिला था मैंने सोचा हम सब इसे ही पका कर खा लेते हैं बेरी का फल और वो भी इतने सारे पानी में आप पका रही हैं वो क्यों आंटी चिडिया यही दिखाने के लिए तो उसे यहां लेकर आई थी बेटा हमारे घर में और कुछ भी खाने को नहीं है मगर हमारी पक्षी क्या करें पेट भी तो फ़रना है इसलिए जो भी मिलता है उसे बांट कर खा लेते हैं पिक्टी बेटा आपके घर में तो धेर सारा भोजन है और फिर भी आप अपनी ममा और पापा से लेंगो खाने के जिद कर रही है चलो मैं आपको कुछ और दिखाते हूँ फिर चिरिया कीकी को साथ लेकर मिठू दो देके खर जा दी है अब कैसे है दोते भीया आप? क्या बताओं जुडिया बेहन मेरे खर में सब कुछ है खाजन भी है बहर में खा नहीं सकता मुझे तीन दिन से सखत बुखार है डोक्टर ने कुछ भी खाने बीने से मना कर रखा है क्यों? वो क्यों? मिठू अंकल आपको डॉक्टर ने खाने से मना क्यों कर रखा है कि मैं अगर थोड़ा सा बे कुछ खानू तो मेरे बेट में धात शुरू हो जाता है मैं बहुत तकलीफ में हूँ ठीकी बेटा आपके घर में तो कोई भी बिमार नहीं है आप सक्सवस्त हो फिर भी आप भगवान का शुकर अदा नहीं करते हो मैंगो नहीं तो क्या हुआ आपके घर में तो और भी तरहा तरहा के भोजन है जिन्हें आप खा सकते हो आप ये सब भूलकर केवल मैंगो खाने के जिद करें हो किकी चिडिया की बात चन कर खामोश रहता है फिर चिडिया कीकी को साथ लेकर थोड़ा आगे जाती है जहां एक टूटे विए घोंसे में एक कवा और कवी बैठे विए थे गोरी बहन क्या हो रहा है क्यों बताऊं चुडिया तेन दिन से भूके हैं जब से ठंड शुरू हुई है हमें कुछ भी खाने को नहीं मिल रहा आज भी मैं पूरा जंगल खूंकर आया हूँ हर तरफ बरस ही बरस है कहीं से भी कोई दाना नहीं मिला ठीकी बेडा किसी के पास भोजन थोड़ा है और किसी के पास खाने को कुछ भी नहीं है कोई बीमार है तो कोई परेशान और एक आप हो ये आपके पास सब कुछ है और फिर भी आप अपने ममा और पापा को तंग कर रहे हो ये सब देखकर कीची रोने लग जाता है आंटी मेरी आँखें खुल गई है मैं तो इन सब पक्षियों से बहुत अच्छी जिंदगी गुचा रहा हूँ और फिर भी मैं शुकर नहीं करता मैं शर्मिन्दा हूँ अपने ममा पापा से भी और खुच से भी प्लीज मुझे खर ले जाए हाँ बेका मैं यही चाहती थी कि आप उपर वाले की दी हुई हर चीज कर शुकर करो और बेमोसम के फल मांग कर अपने ममा और पापा को तंग ना करो सिर्चेडिया कीकी को साथ लेकर उसके घर वापिस चली जाती है कीकी खर जाकर अपनी ममा से कुछ चावल लेकर मजे मजे से खा लेता है क्यूंके अब उसे भूख भी लग गई थी ममा पापा सोरी आज के बाद मैं आपको तभी तंग नहीं करूंगा क्यूंके इस चंगल में बहुत से ऐसे पक्षी है मैं जिन से बहुत अच्छी जिन्दगी जी रहा हूँ से कबूतर और कबूतरी चिडिया को धन्यवाद बोलती है कि उसने कीकीती सोच को बगल दिया था वो आ गया, वो आ गया मौख फली बेचने वाली का बेटा, वो आ गया ममा कहती है, कोई भी काम छोटा या बड़ा नहीं होता पक्षी अपने कामों से नहीं बलके दूसरे पक्षियों से अपने वियावाद से पहचाने जाते है जो भी है, मौख फली बेचना भी कोई काम है मेरी ममा मौख फली बेचती है और हमारे घर का गुजारा अच्छा हो रहा है हम महनत करते है मेरी ममा, आपकी ममा की तरहा दूसरे पक्षियों के घरों से चोरिया नहीं करती ये सुनकर जगू चुप हो जाता है मेहनत और इमानदारी से काम करने में कोई शरम नहीं मैंने अपनी ममा से यही सीखा है चिरिया का बेटा कुकू जब भी बाहिर जाता तो ऐसी कुछ बातें उसे अक्सर सुनने को मिलती एक, दो, तीन, और चार अरे ये क्या आज फिर हर रोज की तरहा मेरे पैसे कम है ना जाने कौन सा पक्षी हर रोज मुझे चूना लगा जाता है ममा आप ऐसे दिहान से लिया करे बेगा, सपक्षी मेरे जाने वाले ही तो मुझे से मुझे लेने आते है फिर मेरे साथ ऐसा कौन कर सकता है कोई तो है, कोई तो है, जो आप से मुझे ले जाता है और वो भी बिना पैसे दिये हाँ, ऐसा तो है फिर डूसे रोज चिडिया फिर से अपने खेत में जाती है और अपने मूँख़ली के वोदों से मूँख़ली तोड़ती है वो पक्षियों को गरम-गरम मूँख़ली भून कर देती उसी कारण चिडिया की मूँख़ली हाथों हाथ ही बिक जाती मुझे जल्दी जल्दी से सो रपे की मूँख़ली देने चिडिया मुझे कही जाना है इतनी भी क्या जल्दी है गोरी बेहन ये ले मैं में थोड़ी सी ज़्यादा ही डाल दी है गोरी कवी मूख़ली ले लेती है और फिर रोज की करहा चुडिया को बातों में लगाती है चुडिया चुडिया कब ख़दम हो रही है सर्दियों की तुगू बता रहा था कि एक दो तिन में अस्कूल खुल जाएंगे ठंड भी बहुत है मैं तो चुगू को ठंड के दिनों में अस्कूल नहीं भेजूगी कबूतर भी उड़ता हुआ आता है चुडिया चुडिया मेरी बहन आई हुई है मुझे पचास रुपए की गरम गरम मुखपली दे दें जैसे ही कबूतर आता है गोरी कवी बिना पैसे दिये जल्दी से वहां से चली जाती है और चुडिया को पता ही नहीं चलता फिर तो मैं आपको मोटी वाली मुखपली देती हूँ आपकी बहन मुखपली खाकर खुश हो जाएंगी ऐसा करें साट की कर दें फिर कबूतर भी चुडिया को पैसे देता है और मुखपली लेकर वहां से चला जाता है चुडिया को आग भी जलाना होती और मुखपली को भून कर बेचना भी होता चुडिया ऐसे सारा दिन काम करती ममा लाए मैं पैसे गिंदेता हूँ मैंने आज काम बहुत दिहान से किया था मुझे पूरा विश्वास है कि आज पैसे पूरे ही होंगे ममा ये तो 120 रुपे है ऐसा कैसे हो सकता है 100 रुपे की मुखपली तो मुझसे गोरी ने ली और फिर 60 की कबूते ने इसके इलावा बुल-बुल तोता भी तो आये थी मेरे पैसे आज फिर कम है उस छोटी जुडिया को बातों में लगाकर मुझपली के पैसे दिये बिना ही आजाती हो ये सुनकर कालुकवा और उसका बेटा जगू हंस में लग जाते हैं अपने बेटे की तरहां वो चिरिया भी पागल ही है ममा आप ऐसा ही चलिया करें दूसरे दिन कुकू सीधा पुलिस के पास जाता है और उन्हें सारी बात बताता है अच्छा तो ये बात है मैं जाता हूँ आपके साथ और आज पकड़ते हैं उसे कौन है वो चोर फिर कुकू पुलिस को साथ लेकर अपने ममा से थोड़ी दूर चुपकर बैठ जाता है पक्षी आते हैं और मुख़ली लेते हैं और पैसे देते हैं अभी तक तो सारे ही पक्षी पैसे दे कर जा रहे हैं आखिर वो कौन है साम तक जो भी होगा वो पकड़ा जाएगा फिर थोड़ी देर बाद गोरी कवी जग्गू को साथ लेकर आती है चुडिया मुझे सूरपय की मौंखपली तो देना आज मौंखपली पहले से ज़्यादा स्वाधिष्ट है गोरी देहें ये ले चुडिया मैं अपनी मां के पास जा रही हूँ मेरी मा मौंखपली वाले लड़ू बहुत स्वाधिष्ट बनाती है मैं अपनी मां के हाथों के लड़ू खाने जा रही हूँ मौंखपली वाले लड़ू तो मेरी मां भी बहुत स्वाधिष्ट बनाया करती थी मुझे आज तक उन लड़ूं का सवाधियाद है चिर्या आग धोडी काम करो तुम्हारी मुंख फ़ली जल रही है फिर तोथा भी वहां आ जाता है तोथे को देखतर गोरी जग्गु को अशारा देती है और वो बिना पैसे दिये ही वहां से उरती है पुखडी गई वो कवी बिना पैसे दिये ही जा रही है पुलिस उसे पकड़ो उसे पकड़ो फिर पुलिस जल्टी से गोरी को पकड़ लेती है तो ये तुम हो जो हर रोज चिडिया को चूना लगा जाती हो ना ना नहीं मैंने तो ऐसो नहीं कियो ये तो जेल जाकर ही बताऊंगा फिर पुलिस गोरी को जेल ले जाती है और चगू वहाँ से खर बाग जाता है मामा मैं न कहता था कोई तो है जो आपको बिना पैसे दिये ही मुझभली ले जाता है तो ये गोरी कवी थी आप पताचलेगा इसे जेल की हवा खाकर सीधी हो जाएदी ऐसे गोरी कवी को चोरी की सजा मिलती है देखा प्यारे दोस्तों चोर कितना भी होश्यार हो एक ना एक दिन तो पकड़ा ही जाता है